Hello welcome all you to Study India. और आज का जो करंट इशू एनालिसिस है, हम देखेंगे कि जैसे कि आरबीआई ने अभी Repo Rate में कमी करी है 40 बेसिस पॉइंट से, और जो लोन मोरेटोरियम है उसको भी अगस्त तक एक्सटेंड कर दिया है। सो हमारे ये कंटेक्स्ट है जो monetary policy है रिजर्व बैंक की होती है, इसने 14 बेसिस पॉइंट से अपना जो Repo Rate है उसको डाउन कर दिया है और reverse repo rate को भी 14 बेसिस पॉइंट से डाउन कर दिया गया है। तो इसके क्या इम्पैक्ट होंगे और क्या-क्या ये कॉरपोरेट पे और जो अदर कंज्यूमर है उन पे इम्पैक्ट करेंगे। सो, सबसे पहले आपको यहाँ पे जानना ज़रूरी है कि monetary policy committee किसे कहते हैं, ताकि आपके कॉन्सेप्ट सारे के सारे क्लियर हो सकें। नाउ यहाँ पे monetary policy जो है ये 2016 में सेटअप करी गई थी। ओके, गवर्नमेंट और आरबीआई के बीच में एक निगोशिएशन हुई थी जिसमें आरबीआई को एक टारगेट दिया गया था कि वो जो inflation rate है वो टू टू फोर परसेंट के बीच में रखने की कोशिश करेंगे। ओके, सो monetary policy में सिक्स मेंबर होते हैं, जिनमें से थ्री मेंबर गवर्नमेंट की तरफ से होते हैं और थ्री मेंबर आरबीआई की तरफ से होते हैं। ओके, सो इतना ये monetary policy के बारे में था। नाउ हम देखते हैं कि इसके क्या इम्पैक्ट पड़ेंगे। सबसे पहले आपको Repo Rate के बारे में समझना है कि Repo Rate किसे कहते हैं। ओके, इसे मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे आरबीआई है जिससे कि हमारा सेंट्रल बैंक है, और यहाँ पे अदर बैंक है जो कॉमर्शियल बैंक है या कोई और दूसरे बैंक है। तो जब आरबीआई, आरबीआई बैंक्स को, जो कॉमर्शियल बैंक्स हैं उनको लोन देता है, ओके, तो ये कुछ इंटरेस्ट रेट चार्ज करता है, तो उसी इंटरेस्ट रेट को कहते हैं Repo Rate. नाउ अगर कोई बैंक आरबीआई के पास अपना पैसा रखे या आरबीआई को पैसा दे, तो जो ये बैंक आरबीआई से इंटरेस्ट रेट लेते हैं इसे reverse repo rate कहते हैं। ओके, सो नाउ यहाँ पे आप repo rate and reverse repo rate को अगर समझ गए हैं तो अब आपको चीज़ें आसानी से यहाँ पे समझ में आने लगेंगी। नाउ अगर Repo Rate में कमी आई है तो Repo Rate में कमी आ गई तो जो बैंक होंगे उन्हें आरबीआई को कम इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। ओके, नाउ आरबीआई को उनको कम इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा, यानी कि आरबीआई जो बैंक होंगे उनके पास ज़्यादा पैसा होगा लैंड करने के लिए कंज्यूमर्स को। ओके, सो नाउ इसी चीज़ को जब बैंक्स के पास जो क्रेडिट होता है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है ताकि वो कंज्यूमर को लैंड करे, इसीलिए Repo Rate को घटाया जाता है। ओके, और इस चीज़ को monetary policy ट्रांसमिशन कहते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमारी जो आरबीआई है उसने यही काम किया है, जो monetary policy committee है उसने यही काम किया है कि उन्होंने इंटरेस्ट रेट को 14 बेसिस पॉइंट से कम किया है, जिससे कि जो बैंक होंगे, बैंक को जो फंड होगा वो चीपर चीपर होगा उनके लिए, और फिर जो बैंक होंगे वो आगे इसको लैंड डाउन कर सकते हैं। ओके, और ये इस टाइम पे आया है जब क्रेडिट टेक ऑफ स्लगिश है और इन्वेस्टमेंट जो इकोनॉमी में वो कम से कम हो रही है। नाउ यहाँ पे क्रेडिट टेक ऑफ का मतलब ये है कि बैंक जो कंज्यूमर को लोन देते हैं इसी चीज़ को क्रेडिट टेक ऑफ कहा जाता है। ओके, सो सबसे पहले हमने Repo Rate के बारे में समझा। नाउ यहाँ पे reverse repo rate का क्या मतलब है? यहाँ पे reverse repo rate का मतलब ये है जब बैंक के पास जो एक्स्ट्रा मनी होती है वो आरबीआई को दे देते हैं। ओके, नाउ जब ये आरबीआई को दे देते हैं तो आरबीआई इनको कुछ इंटरेस्ट रेट इंटरेस्ट रेट देती है। ओके, क्योंकि आरबीआई एक यहाँ पे एक ऐसा बैंक है जो इनको एश्योर रिटर्न देता है। ओके, नाउ अगर ये आरबीआई इनको कम इंटरेस्ट रेट देगा तो ये चाहेंगे कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो, तो ये आरबीआई के पास जो अपना पैसा है वो कम से कम रखेंगे और प्रोडक्टिव सेक्टर्स के जो प्रोडक्ट सेक्टर में कंज्यूमर्स को अपना लोन देंगे ताकि इनको बेनिफिट हो, क्योंकि जो कॉमर्शियल बैंक है वो बेनिफिट पे काम करते हैं, इसलिए आरबीआई से अगर इन्हें कम इंटरेस्ट रेट मिलता है तो ये चाहेंगे कि ये दूसरे सेक्टर्स में लोन को डिस्ट्रीब्यूट करे या लोन को लैंड करे ताकि इनको बेनिफिट हो, इसीलिए यहाँ पे Repo Rate में भी कमी कर दी गई है। ओके, सो इसका मतलब यही है कि अगर Repo Rate में कमी आ गई है तो ये प्रमोट करेगा कि बैंक अपने जो फंड अवेलेबल है उनके पास उन्हें प्रोडक्टिव सेक्टर की इकोनॉमी में ज़्यादा से ज़्यादा लैंड करे। ना यहाँ पे significance of extension of moratorium क्या है? देखिए, जो जिन कंज्यूमर ने बैंक से लोन लिया है, कॉमर्शियल बैंक से लोन लिया है, उनके पास एक यहाँ पे थोड़ा सा डिले करने का मौका मिल जाएगा कि वो बैंक को लोन तीन महीने तक या जो अपनी इंस्टॉलमेंट है उसको तीन महीने तक रोक सकते हैं। अगर उनको तीन महीने तक वो बैंक की जो लोन इंस्टॉलमेंट है उसको रोक रहे हैं तो उससे क्या होगा कि उनके पास एक कैश जो फ्लो है उसमें कमी नहीं होगी, और दूसरा वो अपने जो ऑपरेशन है, जो अपने बिजनेस है, उनको स्टेबलाइज कर सकते हैं ताकि वो फिर से पटरी पे आए और फिर तीन महीने के बाद जब उनकी इकोनॉमी या उनका जो ऑपरेशन या उनकी जो कंपनी स्टेबलाइज होने लग जाएगी तो फिर ये लोन को रिपेमेंट कर सकते हैं। तो आरबीआई ने यहाँ पे अपना जो इंस्टांस लिया है काफ़ी अच्छा इंस्टांस लिया है, बट बहुत सारे इकोनॉमिक्स यहाँ पे इशू बता रहे हैं कि इसमें क्या इशू हो सकते हैं, क्या ये इफेक्टिवली वर्क करेगा कि नहीं करेगा। तो जो सबसे पहला इशू है, क्या absence of demand credit. Okay, नाउ यहाँ पे जो आरबीआई है, आरबीआई ने तो Repo Rate को तो कम कर ही दिया है, बट क्या बैंक अपना जो पैसा है वो कंज्यूमर को आगे लैंड कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, ये एक बहुत बड़ी दिक्कत है। क्योंकि कोरोना वायरस के चलते जो डिमांड ऑफ क्रेडिट है, ओके, जो बैंक से लोगों को लोन लेना है, वो जो डिमांड ऑफ क्रेडिट है वो कम हो चुकी है। ओके, तो ऐसे में क्या monetary policy का ट्रांसमिशन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, ये एक देखने लायक होगा। नाउ यहाँ पे extreme risk aversion among bank. Okay, now यहाँ पे जो बैंक है, बैंक भी अपना लोन कम से कम आगे देना चाहते हैं या ऐसे सेक्टर में देना चाहते हैं जहां उन्हें लगे कि एनपीए या लोन डिफॉल्टर कम से कम हो। ओके, तो क्या बैंक अपना जो पैसा है वो या उनके पास जो अवेलेबल रुपी है क्या वो दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे, या वो ऐसे कंज्यूमर को, कंज्यूमर को देंगे कि जिससे कि जो monetary policy ट्रांसमिशन है वो सही से हो सके। ना यहाँ पे दूसरी चीज़ यहाँ पे है कि लोन मोरेटोरियम से संबंधित है। ओके, ना यहाँ पे लोन मोरेटोरियम ये है कि अगर तीन महीने तक यहाँ पे एक्सटेंशन करा है, ओके, कि लोन रिपेमेंट नहीं करेंगे तीन महीने तक, बट तीन महीने के बाद कौन सी स्थिति यहाँ पे आएगी या कौन सी सिचुएशन यहाँ पे खड़ी होगी। ओके, अगर लोन में, अगर जो उनका जो कंपनी है या कोई भी बिजनेसेस है, अगर उनका जो बिजनेसेस है अगर वो तीन महीने तक अच्छा चलता है तब तो ठीक है, तब तो वो रिपेमेंट अच्छे से कर पाएंगे, बट अगर उनका बिजनेसेस तीन महीने तक भी अच्छा नहीं पर चल पाता है तो वो डिफ़ॉल्टर की कंडीशन हो सकती है, जिससे कि एनपीए की प्रॉब्लम फिर से हो जाएगी और जो लो बैंकों का जो पैसा है वो फिर से रिस्क में आ जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो ये इशू थे, ये monetary policy के इशू भी थे, क्या ये इफेक्टली वर्क कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी, तो ये देखने वाली बात होगी। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। So thank you, thank you for today.